हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Naina Kuhu पर। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि किस प्रकार से हम अपने न्यू बॉर्न बेबी यानी ज़ीरो से सिक्स मंथ तक के बेबी के सिर पर जो कभी-कभी मैल की परत जम जाती है, ये कभी ब्राउन कलर की हो सकती है, कभी वाइट कलर की हो सकती है, तो इसे हम किस प्रकार से निकाल सकते हैं। कभी-कभी ये थोड़े बड़े बच्चे को भी हो जाती है, दो से तीन साल के बच्चे के सिर पर भी हो सकती है। तो ये परत निकालना ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो इसमें खुजली होने पर बच्चे थोड़े चिड़चिड़े हो जाते हैं और ये निकालना थोड़ा टफ टास्क है। लेकिन मैं आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि बिल्कुल आसान तरीके से आप इस परत को कैसे निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले आप ये सुनिश्चित कर लें कि आपका बेबी भूखा ना हो और ना ही उसे नींद आ रही हो। इसके लिए आपको लेना है कोई भी तेल। आप नारियल का तेल ले सकते हैं, सरसों का तेल ले सकते हैं, या फिर अगर आपके पास वैसलीन पेट्रोलियम जेली है तो वो ले सकते हैं। वैसे वैसलीन पेट्रोलियम जेली सबसे बेस्ट रहती है। तो आपको ये बेबी के सिर पर अच्छी तरह से लगा देना है कि उसका जो मैल की परत है वो इस तेल से या फिर वैसलीन से अच्छी तरह से ढक जाए। जब ये परत ढक जाएगी तो हमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसी तरह से इसे छोड़ देना। छोड़ देने से ये परत थोड़ी मुलायम हो जाएगी। अब हमें लेना है छोटे ब्रसल्स वाला कंघा। इस छोटे ब्रसल वाले कंघे को हमें बेबी के सिर पर धीरे-धीरे उसकी कंघी करती जानी है। तो इस तरह से कंघी करती जानी है कि उसकी मैल की परत निकलती जाए। धीरे-धीरे उसके मैल की परत निकलती जाएगी और जब ये मैल की परत लगभग पूरी निकल जाए तो हमें बेबी के सिर को अच्छी तरह से बेबी शैम्पू से वॉश करवा देना है। तो अब ये मैल पूरी तरह से साफ़ हो जाएगी। तो इस तरह से बच्चे के सिर पर से मैल की परत को हटा सकते हैं।
तो वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
Thanks for.